आगे चलते हैं। कल हम बात कर रहे थे टेक्स्ट की, टाइप के ऊपर बात कर रहे थे। अभी आगे हमें टाइप पे और काम करना है। कल जैसे हमने टैब पे काम किया था, टैब के अलावा होता है हमारे पास कॉलम्स। देखो अब हमें क्या करना है, टाइप टूल लेना है, एक फ्रेम हम यहाँ से बना देंगे, ठीक है। डमी टेक्स्ट कहीं से भी ले आओ, हेल्प से ही ले आते हैं, यहीं से कोई भी टेक्स्ट मैंने कॉपी किया, यहाँ पे लाके पेस्ट मैंने कर दिया है। कंट्रोल एट से फॉन्ट का साइज हम क्या कर सकते हैं, इंक्रीज कर सकते हैं। इसी को मैंने कॉपी किया, एंटर किया, पेस्ट कर दिया, तीन पैराग्राफ बना दिए, ठीक है। इसको सेलेक्ट कर लो यहाँ पे, और टेक्स्ट के बाद यहाँ पे अब आता है आपका कॉलम, यानी कि हम टेक्स्ट को कॉलम के अंदर डिवाइड कर सकते हैं। कॉलम क्या होता है? Vertical dividation of text. Columns क्या होते हैं? जब टेक्स्ट को हम वर्टिकली डिवाइड करते हैं तो उसको कॉलम कहा जाता है। कितने कॉलम आपको बनाने हैं वो आप यहाँ से डाल सकते हो, है ना। दो कॉलम चाहिए आपको, तीन कॉलम चाहिए, तो ये कॉलम्स हैं, ये कॉलम्स की विड्थ है, और ये है इसका गटर। गटर से क्या मतलब होता है? गैप। ये जो बीच का गैप होता है ये होता है। तो आप यहाँ से जैसे 0.1 मैंने कर दिया तो मैंने कम कर दिया गटर यहाँ पे, क्लियर है। तो गटर को कंट्रोल कर सकते हैं। ये कॉलम्स हैं, यानी कि जो कॉलम्स हैं उनकी क्या है, उनकी विड्थ हैं, तो उनकी विड्थ को यहाँ पे मैनेज आप कर सकते हैं, जो भी आपको करना है। क्लियर। 2.3 जो भी आपको डालना है यहाँ से आप डाल सकते हैं, इसको ओके कर देंगे। इसी के साथ में bullet and numbering, bullet and numbering कहाँ पे लगती है? देखो बुलेट एंड नंबरिंग भी लगती है पैराग्राफ के ऊपर। कहाँ लगेगी? पैराग्राफ के ऊपर बुलेट्स लगते हैं। तो जैसे मैंने अगेन एंटर किया, इसको मैंने पेस्ट किया, एंटर किया, पेस्ट किया। कितने पैराग्राफ हैं? तीन पैराग्राफ हैं। डिपेंड करता है, अगर आपको एक पैराग्राफ के ऊपर ही बुलेट नंबरिंग या बुलेट या नंबरिंग दोनों में से कुछ भी चाहिए तो आपको कर्सर वहाँ पे रखना पड़ेगा। अगर मुझे तीनों पैराग्राफ में चाहिए तो तीनों को मैं सिलेक्ट कर लूँगा। उसके बाद हम जाएंगे टेक्स्ट के अंदर, बुलेट एंड नंबरिंग के अंदर चले जाएंगे और यहाँ से इसको मैं ऑन कर दूंगा। डन। तो अभी यहाँ पे क्या आ रहा है, ये बुलेट्स आ रहे हैं यहाँ पे, ठीक है, ये बुलेट्स हैं। अब इन बुलेट्स को आप चेंज कर सकते हो, बहुत सारे बुलेट्स आपको यहाँ से मिल जाएंगे। आपको कौन सा बुलेट यहाँ पे यूज़ करना है, क्लियर है। अभी कौन सा फॉन्ट यूज़ हो रहा है इस बुलेट में, जो पैराग्राफ में यूज़ हो रहा है वही यहाँ पे भी यूज़ हो रहा है। आपको कुछ और चाहिए तो आप इसको यहाँ से तो आप इसको हटा दो और यहाँ पे अब आप चेंज कर सकते हो। अलग अलग तरह के फॉन्ट होते हैं, बहुत सारे फॉन्ट्स मैंने आपको बताए थे। डिंगबैट फॉन्ट्स, डिंगबैट फॉन्ट कौन से होते हैं? जिनमें आइकन्स होते हैं, बहुत सारे बुलेट्स होते हैं, शेप्स होती हैं, ठीक है।
तो उसी तरह का एक फॉन्ट है कौन सा, वेबडिंग। वेबडिंग फॉन्ट आप डालो, देखो बहुत सारे आइकन्स, बहुत सारी शेप्स आपको मिल जाएगी, ठीक है। इनमें से किसी का भी यूज़ आप कर सकते हो बुलेट्स वगैरह के लिए, जैसे भी बुलेट आपको चाहिए। आप यहाँ पे इसको ऐड ऑन कर लो, आप इसको ऐड कर सकते हो एज ए बुलेट, ठीक है। वेबडिंग के अलावा विंगडिंग डाल सकते हैं यहाँ पे। तो मैंने विंगडिंग डाला, ये देखो अलग-अलग तरह के और आपको आइकन्स मिल जाएंगे। समझ आ रही बात? ये वाला बुलेट आपको चाहिए, आप इसका यूज़ करो। अलग-अलग तरह के बुलेट्स आपको यहाँ पर मिल जाएंगे, ये सारे आइकन्स यहीं पर होते हैं। क्लियर है बात? तो यहाँ से आप कुछ भी ऐसे यूज़ कर सकते हो। अच्छा, इसी के साथ में यहाँ पे टेक्स्ट फ्रेम टू लिस्ट, मतलब यहाँ से इसका जो साइज है, इसका जो गैप है, उसको मैं बढ़ा सकता हूँ। फ्रेम से gap, text frame to list, ये मेरा टेक्स्ट फ्रेम है और ये मेरी लिस्ट बनी हुई है यहाँ पे। इसके बीच में यहाँ पे मुझे कोई गैप चाहिए तो मैं वो यहाँ से यूज़ कर सकता हूँ। जितना भी गैप मुझे चाहिए फ्रेम से, जितना भी मुझे टेक्स्ट को हटाना है। क्लियर है, समझ में आ रहा है? यहाँ पे साइज एंड स्पेसिंग है, यहाँ पे साइज हम इसका इंक्रीज कर सकते हैं। जो बुलेट हमने यूज़ किया था, बुलेट का साइज यहाँ से क्या कर सकते हैं, इंक्रीज कर सकते हैं। ये देखो बुलेट का साइज कितना यहाँ पे इंक्रीज हो रहा है, डिपेंड करता है आपको कहाँ तक चाहिए, कितना चाहिए। डन। तो ये हो गया आपका बुलेट का साइज। अपनी ज़रूरत के हिसाब से आप बुलेट का साइज छोटा या बड़ा कर सकते हैं। क्लियर है बात? ये हो गया बुलेट का साइज। इसी के साथ आता है baseline shift. Baseline shift क्या होता है? उसको अप एंड डाउन करना। हो सकता है बुलेट आपका थोड़ा सा नीचे है, थोड़ा सा ऊपर आपको करना है, तो आप उसको शिफ्ट करा सकते हैं। क्लियर है जी, समझ में आ रहा है ये? बेसलाइन शिफ्ट से हम क्या कर सकते हैं, बुलेट को थोड़ा शिफ्ट कर सकते हैं, अप डाउन जैसे भी हमें यूज करना है। इसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट ऑप्शन है हमारा glyphs to list. Glyphs to list से क्या मतलब है? ग्लिप्स टू लिस्ट से मतलब है कि अब बुलेट और टेक्स्ट के बीच का जो गैप है, यहाँ पे हमें गैप चाहिए। क्लियर है? इसको मैं क्या करता हूँ, इसको वापस से थोड़ा सा मैं ऊपर कर देता हूँ कुछ ऐसे करके, और यहाँ से आ जाएगा आपका गैप। ये देखो, अब ये कौन सा गैप है? बुलेट और टेक्स्ट के बीच का गैप। इसको हम यहाँ से मैनेज कर सकते हैं। क्लियर है? आ रही है बात समझ में आप लोगों को? अलाइन लाइन ये हम कर सकते हैं। देखो बाय डिफॉल्ट ये टेक्स्ट इस तरीके से आएगा।
जैसे यहाँ तो बुलेट आ गया इस लाइन के अंदर, तो जो नेक्स्ट लाइन है वो यहीं से स्टार्ट होगी क्योंकि फ्रेम हमारा यहाँ से आ रहा है। लेकिन मैं चाहता हूँ बुलेट के नीचे टेक्स्ट ना आए, तब हम इसको यूज करते हैं align lines in a list item. इस वाले इंडेंट को हैंगिंग इंडेंट के नाम से जाना जाता है, इसको हैंगिंग इंडेंट कहा जाता है। तो आप इस तरीके से भी इसको सेट कर सकते हैं जैसी भी आपकी ज़रूरत है। तो अभी हमने यूज़ किया बुलेट। इसके अलावा अगर आपको नंबर लिस्ट चाहिए, बुलेट नहीं चाहिए, आपको वन टू थ्री चाहिए, तो इसी के साथ में आपको नंबर लिस्ट भी मिल जाएगी। क्लियर है बात? सारी सेटिंग सब कुछ सेम है, डिपेंड करता है आपको वन टू थ्री चाहिए, कभी कभी हमें ये रोमन्स में चाहिए होता है वन टू थ्री, तो आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। कभी कभी आपको ए बी सी डी में चाहिए होता है तो आप इस तरीके से यूज़ कर सकते हो। ये प्रीफिक्स और सफिक्स होता है, प्रीफिक्स होता है इससे पहले और सफिक्स होता है उसके बाद में। फॉर एग्जांपल मुझे ब्रैकेट चाहिए तो प्रीफिक्स में ये ब्रैकेट मैंने यहाँ पे डाल दिया, सफिक्स के अंदर ये वाला ब्रैकेट मैं यहाँ पे डाल देता हूँ। आ रही है बात समझ में? यहाँ पे आपको एक डॉट भी चाहिए, आप एक डॉट भी यूज कर सकते हो। तो आपको इससे पहले क्या चाहिए वो यहाँ पे डालेंगे प्रीफिक्स में, इसके बाद में क्या चाहिए वो आप सफिक्स के अंदर डाल देंगे। क्लियर है, समझ में आ गई बात? तो बुलेट लिस्ट और नंबर लिस्ट के साथ अब आप काम कर सकते हो। क्लियर है? तो मैं कैंसिल कर देता हूँ, आगे चलते हैं। ड्रॉप कैप, ड्रॉप कैप आप समझते हैं। ड्रॉप कैप देखो आपने देखा होगा जो फर्स्ट अल्फाबेट होता है वो बड़ा होता है कभी कभी, देखा है आपने? जैसे इसी को मैं यहाँ पे टी में टाइप कर देता हूँ, ये है। इसमें क्या होगा, फर्स्ट अल्फाबेट का साइज इंक्रीज हो जाता है, किसमें? ड्रॉप कैप के अंदर, है ना। ड्रॉप कैप के अंदर गए, यहाँ पे आ जाते हैं, यूज ड्रॉप कैप कर लीजिए। तो पैराग्राफ का जो फर्स्ट अल्फाबेट है वो इंक्रीज हो जाएगा। आप डिफाइन कर सकते हैं ये ड्रॉप कैप आपको कितनी लाइंस के बराबर चाहिए। अब यहाँ पे नंबर ऑफ लाइंस दिखा रहे हैं, कितनी है लाइंस हमारे पास, थ्री लाइंस हैं। आप इसको ज्यादा भी कर सकते हो, कम भी कर सकते हो। क्लियर है? ये कहलाता है ड्रॉप कैप। इसके बाद यहाँ पे ऑप्शन है स्पेस आफ्टर ड्रॉप कैप। इसके बाद में आपको कुछ स्पेस चाहिए, ड्रॉप कैप के बीच में और टेक्स्ट के बीच में आपको गैप चाहिए, तो इस गैप को आप यहाँ से मैनेज कर सकते हैं, स्पेसिंग को आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं। देखो यहाँ पे आ गया हैंगिंग इंडेंट के नाम से। ये वही स्टाइल है जो हमने लास्ट टाइम उसमें यूज किया था बुलेट लिस्ट के साथ। इसमें क्या होगा, इसके नीचे का टेक्स्ट यहाँ से हट जाएगा, जैसे बुलेट के नीचे का टेक्स्ट हट रहा था। क्लियर है? तो आप यहाँ पे इसका भी यूज कर सकते हो अगर आपको कुछ इस तरीके से चाहिए। डिपेंड करता है कैसी पैराग्राफ सेटिंग आप कर रहे हैं, किस तरह की टाइप सेटिंग या लेआउट आप बना रहे हैं। डन। अगेन मैं इसको यहाँ पे कैंसिल कर देता हूँ। आगे चलते हैं इसी के साथ।
टेक्स्ट स्टेटिक्स, इसमें तो ज़्यादा कुछ नहीं है, पूरी डिटेल बता देगा कितना, कितने पैराग्राफ हैं आपके पास, उसमें लाइन कितनी है, वर्ड कितने हैं, है ना, उसकी बस एक इन्फॉर्मेशन टाइप्स आपको मिल जाएगी। एडिट टेक्स्ट भी एक अलग से पैनल खुल जाएगा जिसमें कि आप कुछ भी यहाँ पे चेंज करेंगे तो वही सारे चेंजेस यहाँ पर भी डिस्प्ले हो जाएंगे, तो अलग से कुछ नहीं है। फॉर्मेटिंग कोड्स, यहाँ पे आप कुछ स्पेस वगैरह कुछ डाल सकते हो, कुछ चीज़ें, जैसे हम कुछ भी बुलेट लिस्ट अगर हमने डाली है और हमें कुछ स्पेस चाहिए, एक मैनुअल बुलेट भी हम यहाँ पे डाल सकते हैं। मैनुअली बुलेट कैसे डालेंगे, आपको क्या करना है, कर्सर रखना है, ऑल्ट प्रेस करना है, ऑल्ट ज़ीरो वन फोर नाइन और इसको छोड़ देंगे, ऐसे बुलेट आ जाएगा। ठीक है, तो एक तो था बुलेट लिस्ट में, वहां पे जाके आप यूज कर सकते हैं, ये मैनुअली आप यूज कर सकते हो, इसको आप सिलेक्ट करके वैसे भी कुछ भी चेंज कर सकते हो यहाँ पे। ठीक है, तो दोनों तरीके हैं। अब यहाँ पे आपको कुछ गैप चाहिए, बुलेट और टेक्स्ट के बीच में क्या चाहिए, कुछ गैप आपको चाहिए, तो वो गैप डालने के लिए आप यहाँ पे फॉर्मेटिंग कोड्स का यूज कर सकते हो। ये सारी स्पेसिंग होती है, क्या होती है सारी, जैसे एम स्पेस होता है, एन स्पेस होता है, तो मैं यहाँ पे एन स्पेस यूज कर लेता हूँ। एम स्पेस कितना होता है पता है, equal width of font size, यानी कि अगर यहाँ पे फॉन्ट का साइज हम यूज करें कितना, 23 पीटी, और मैं यहाँ पे एम स्पेस डाल देता हूँ, तो इसका मतलब होगा 23 पीटी का यहाँ पे गैप आ जाएगा। आ रही है बात समझ में? तो मुझे गैप कितना चाहिए, मैं एन स्पेस ले लेता हूँ। एन स्पेस एम स्पेस का हाफ होता है। मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा, ये कोई डैश वैश नहीं है, यहाँ पे मैंने क्लिक किया, देखो ये गैप आएगा, लेकिन दिखाई किससे देगा, अगर आपको देखना भी है तो। कल मैंने आपको बताया था नॉन प्रिंटिंग कैरेक्टर्स होते हैं हमारे पास, कंट्रोल शिफ्ट सी, ये सब बताता है कि आपने क्या यूज किया हुआ है। तो कंट्रोल शिफ्ट सी इसका शॉर्टकट होता है। ये कोई डैश नहीं है, ये एक स्पेस कहलाता है इस तरह का। अरे बात समझ में? तो आप इस तरह की स्पेसिंग भी यूज कर सकते हैं text फॉर्मेटिंग करते वक्त, अगर आपको कुछ यूज करना है तो। अच्छा जी, इसके अलावा हमारे पास यहाँ पे है कन्वर्ट करने के लिए। कन्वर्ट करने का मतलब इसका क्या है, अभी मेरे पास ये जो टेक्स्ट है इसको कौन सा टेक्स्ट बताएंगे, जो मैंने बताया था चार टाइप का टेक्स्ट होता है, आर्टिस्टिक टेक्स्ट होता है, पैराग्राफ टेक्स्ट होता है, टाइप होने पाथ और एरिया टाइप। तो ये किस कैटेगरी का है, ये पैराग्राफ टेक्स्ट है। फॉर एग्जांपल आपको पैराग्राफ टेक्स्ट नहीं चाहिए, आप इसको कन्वर्ट करना चाहते हैं आर्टिस्टिक टेक्स्ट के अंदर, तब आप क्या करेंगे, यहाँ पे जाएंगे और कन्वर्ट टू आर्टिस्टिक टेक्स्ट आप कर देंगे। अभी आपका आर्टिस्टिक टेक्स्ट हो गया है। आ रही है बात समझ में आपको, क्लियर है? वापस से, या फिर आपने गलती से आपने आर्टिस्टिक टेक्स्ट लिख दिया, आपको पैराग्राफ टेक्स्ट चाहिए था, तब आप यहाँ पे टेक्स्ट में जाएंगे और दोबारा से कन्वर्ट टू पैराग्राफ टेक्स्ट कर देंगे।
क्लियर है जी? ऐसा हम कर सकते हैं, यहाँ से कन्वर्ट किया जा सकता है जिसमें भी आपको कन्वर्ट करना है। ठीक है, शेप टूल से मैंने आपको बताया था स्पेसिंग, ये दो ऑप्शन मैंने आपको कल बताए थे। लेफ्ट वाला जो ऑप्शन होता है ये होता है लीडिंग के लिए। लीडिंग मतलब जो लाइन स्पेस है इसको हम कंट्रोल करते हैं। यहाँ से देखो कुछ इस तरीके से कंट्रोल होती है लाइन स्पेसिंग, है ना। मैंने बताया था शेप टूल का यूज बेसिकली हम करते हैं शेप को मॉडिफाई करने के लिए, शेप को एडिट करने के लिए। बट यहाँ पर हम टेक्स्ट के साथ भी काम करते हैं। इवन अगर मुझे ट्रैकिंग चाहिए तो मैं इसी को यहाँ पे क्लिक करके ऐसे ड्रैग कर सकता हूँ ना आगे की तरफ, तो देखो ये ट्रैकिंग यूज हो रही है। क्लियर है बात? ब्रेक करने के लिए शॉर्टकट की हम बात कर चुके हैं। कुछ भी ब्रेक करने के लिए हम क्या करते हैं, कंट्रोल के करते हैं ना। तो अगर मैंने कंट्रोल के किया तो देखो ये ब्रेक हो गया, एक एक लाइन आपकी ब्रेक हो चुकी है कंट्रोल के करने से। कंट्रोल के करने से क्या हुआ, एक एक लाइन क्या हो गई, एक एक लाइन आपकी ब्रेक हो चुकी है। ठीक है, मैं इस लाइन को ले लेता हूँ। अब अगर मैं लाइन को सिलेक्ट करके कंट्रोल के करूँ तो क्या होगा, जितने वर्ड हैं वो सब अलग अलग हो जाएंगे। क्या होगा, सारे वर्ड सारे वर्ड अलग अलग हो जाएंगे। अब अगर मैं एक वर्ड को भी अगर मैं कंट्रोल के करूं तो क्या होगा, सारे लेटर अलग अलग हो जाएंगे, सारे लेटर अलग अलग हो गए। ठीक है, अगर एक लेटर को भी मैं यहाँ पे कंट्रोल के करूं, मतलब ये भी देख रहे हो ई जो बना हुआ है दो पार्ट से बना हुआ है ना, एक ये इसका आउटर एरिया है और एक एक इनसाइड एरिया है। इसमें तो एक ही पाथ है, है ना। इसको तो क्या ब्रेक करेंगे हम, इसको क्या सेपरेट करेंगे, क्योंकि ये खुद एक ही है। बट यहाँ पे दो हैं, एक आउटर है एक इनसाइड है। इसी तरीके से पी में भी है, एक आउटसाइड वाली शेप बनी हुई है और एक एक इनसाइड वाली शेप बनी हुई है। तो इसको सिलेक्ट करेंगे, इसको भी मैं क्या कर लेता हूँ, कंट्रोल के में कर लेता हूँ। कंट्रोल के से क्या होगा, ये भी ये भी ब्रेक हो जाएगा। कंट्रोल के, ये देखो कंट्रोल के से क्या हुआ, ये भी ब्रेक हो गया है। तो ये कंबाइन करके रखे हुए होते हैं दोनों, जैसे दोनों को सिलेक्ट किया कंट्रोल एल कर दिया। आ रही बात समझ में? तो कंट्रोल के से सारी चीजों को ब्रेक कर सकते हैं और शेप टूल से हम क्या कर सकते हैं, मैंने क्या बताया, शेप टूल से लीडिंग कंट्रोल हो जाएगी, ट्रैकिंग कंट्रोल हो जाएगी। इवन एक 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 लेटर को अगर मुझे सिलेक्ट करना है शेप टूल से सिलेक्ट कर सकता हूँ। टेक्स्ट को हम किससे सिलेक्ट करते हैं, टेक्स्ट से सिलेक्ट करते हैं, बट हम शेप टूल से भी एक एक लेटर को सिलेक्ट कर सकते हैं। ये देखो मैंने इस पॉइंट पे क्लिक कर दिया, इस पॉइंट पे क्लिक करने का मतलब ये है मैंने इस लेटर को सिलेक्ट कर लिया है, मैं ऐसे कलर चेंज कर सकता हूँ। समझ पा रहे हो बात को? शेप टूल से लेटर को सिलेक्ट किया है, कौन से टूल से, शेप टूल से। ये देखो, और यहीं से मैं इसको क्लिक करके मैं इसको मूव भी करा सकता हूँ। सी लेटर के रहते हुए मैंने इसको ब्रेक नहीं किया है, इस लाइन को मैंने ब्रेक नहीं किया है। बिना ब्रेक किए शेप टूल से मैं कुछ पॉइंट को सिलेक्ट करके उनको शिफ्ट करा सकता हूँ। आ रही बात समझ में? ये सिर्फ corel के अंदर ही पॉसिबल है। आप इस लेटर को जैसे उठा के आप यहाँ पे भी रख सकते हो और ये पूरा आपका टेक्स्ट ही रहेगा। ये देखो, क्लियर है? तो बहुत अच्छी तरीके से एडिटिंग हम यहाँ पे कर सकते हैं corelDRAW के अंदर टेक्स्ट के साथ में। आगे चलते हैं, इसके बाद शो पैराग्राफ टेक्स्ट फ्रेम, कल हमने इसके बारे में बात की थी। यानी कि जब हम एक टेक्स्ट फ्रेम बनाते हैं और उसमें मैंने कुछ भी टेक्स्ट वगैरह कुछ भी मैंने लिखा, ठीक है, तो ये कुछ इस तरीके से आएगा। अगर आप चाहते हैं कि टेक्स्ट का जो फ्रेम है वो विजिबल हो या ना हो, तब आप यहाँ पे जाके यूज कर सकते हैं। अगर आप शो करना चाहते हैं, अभी जैसे ये टेक्स्ट फ्रेम है बट ये विजिबल नहीं हो रहा है, अगर आप विजिबल कराना चाहते हैं तो आप पैराग्राफ टेक्स्ट फ्रेम में जाएंगे और इसको शो टेक्स्ट फ्रेम कर देंगे, ये इस तरीके से शो हो जाएगा, ठीक है। या फिर अलग एक चीज मैं आपको बता दूं कि ये प्रिंटेबल नहीं होता है, पहली चीज ये है ना, ये कोई स्ट्रोक नहीं है, ये बस एक वायर है। लेकिन अगर आप चाहते हो कि ये वायर नजर ना आए, ना दिखे, तो आप टेक्स्ट में जाएंगे, पैराग्राफ टेक्स्ट में जाएंगे और इसको यहाँ से क्या कर देंगे, इसको आप ऑफ कर सकते हैं, ठीक है। टेक्स्ट को अगर आपको पूरे को फिट करना है, फिल करना है, तब आप यहाँ पे इस ऑप्शन का भी यूज कर सकते हैं, फिट टेक्स्ट टू फ्रेम। आपका पूरे फ्रेम के अंदर वो टेक्स्ट क्या हो जाएगा, फिट हो जाएगा। अगर आपको ऐसा कुछ करने की जरूरत है। मैंने सर्कल अलग बनाया और टाइप मैंने अलग कर दिया यहाँ पर कुछ ऐसे। अब मैं चाहता हूं कि जो मेरा टेक्स्ट है वो पाथ के ऊपर रन हो जाए। मैंने टाइपो ने पाथ नहीं किया, बट मैं वैसा ही कुछ चाहता हूं। मैं चाहता हूं कि जो टेक्स्ट है वो पाथ के ऊपर रन हो जाए। तो आपको क्या करना है, दोनों को इस तरीके से सेलेक्ट कर लेना है और आप टेक्स्ट में जाएंगे और आप यूज करेंगे फिट टेक्स्ट टू पाथ। तो क्या होगा, आपका जो टेक्स्ट है वो पाथ के ऊपर फिट हो जाएगा, पाथ के ऊपर रन हो जाएगा एक तरीके से। अब ये बिल्कुल इसी तरीके से हो गया जैसे आपने टाइप ने पाथ का यूज किया हो। क्लियर है बात, समझ में आ रही है? कभी करने के बाद में बाय चांस अगर आपको इनको ब्रेक करना है तो ब्रेक करने के लिए हम क्या करेंगे बताओ, कंट्रोल के करेंगे। कंट्रोल के मैंने किया, ब्रेक अपार्ट, ये अलग हो गया, ये अलग हो गया, बट ब्रेक करने पर, अलग करने पर जो टेक्स्ट है वो एज इट इज ही है जैसे कि कर वहां पे था। अब आपको इसको सीधा करना है, अब आप यहाँ पर आ जाएंगे और यूज कर सकते हैं स्ट्रेटन टेक्स्ट। क्या ऑप्शन है ये, स्ट्रेटन टेक्स्ट होता है, जो आपका टेक्स्ट है वो वापस से स्ट्रेट हो जाएगा, ठीक है। एक चीज और मैं बताऊं, ये बेस लाइन होती है, जानते ही हैं सभी लोग, क्लियर है। ये बेस लाइन मतलब जहां पे हम टेक्स्ट को लिखना शुरू करते हैं। तो अगर आपने टेक्स्ट को उसकी बेस लाइन से शिफ्ट कर दिया है, थोड़ा सा अप या डाउन आपने उसको कर दिया है, बाद में वापस चाहते हैं कि आपका जो टेक्स्ट है वही बेस लाइन से अलाइन हो जाए, तो यहाँ पे नेक्स्ट ऑप्शन आपको मिल जाएगा, इसको बोलते हैं अलाइन टू बेस लाइन। क्या बोलते हैं, अलाइन टू बेस लाइन इसको बोलते हैं। तो वापस आपका टेक्स्ट आपकी बेस लाइन से क्या हो जाएगा जी, अलाइन हो जाएगा।
Graphic design, change case एक ऑप्शन है हमारे पास चेंज केस करने का। शिफ्ट एफ थ्री ये इसका शॉर्टकट होता है। Shift F three change case करने के लिए, जैसे कि आपने लोअर केस में लिखा है, अपर केस में आपको लिखना है, ठीक है, चेंज कर सकते हैं। ये क्या है यहाँ पे, ये लोअर केस है, लोअर केस, इसको ओके करो, सारा टेक्स्ट आपका कैसे आ गया, लोअर केस में आ गया। शिफ्ट एफ थ्री में करूँगा, आपको पूरा अपर केस चाहिए, आप अपर केस कर लो, इसको अपर केस कहते हैं। शिफ्ट एफ थ्री आप कर लीजिए। अलग अलग तरह के ऑप्शंस आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। टाइटल केस में, अच्छा देखो जो जैसा लिखा हुआ है ना वैसा ही है, मतलब यहाँ पे देखो अगर अपर केस लिखा हुआ है तो अपर केस किस में लिखा हुआ है, अपर केस में ही लिखा हुआ है। लोअर केस लिखा हुआ है तो किस में लिखा हुआ है, लोअर केस में ही लिखा हुआ है। टाइटल केस, टाइटल केस को देख के आप समझ सकते हो क्या होगा इसमें, वर्ड का जो फर्स्ट लेटर है वो कैपिटल का होगा, बाकी बाकी स्मॉल में होंगे, इस तरीके से। क्लियर है बात? तो इस तरीके से चेंज केस आप यहाँ पे कर सकते हैं। इसके अलावा ग्लिप्स भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा। अभी जैसे हम वेबडिंग विंगडिंग की बात कर रहे थे, इसी तरीके से अगर आपको कुछ आइकन्स इस तरह के चाहिए, कुछ क्लिप आर्ट अगर आपको चाहिए, तो ये ग्लिप्स होता है। कंट्रोल एफ इलेवन यहाँ पे इसका शॉर्टकट है, आप यहाँ पे इसको क्लिक करेंगे, ये ग्लिप्स आपको यहाँ पे मिल जाएगा। कुछ भी आपको चाहिए, फॉर एग्जाम्पल जो भी स्पेशल कैरेक्टर होते हैं ना वो सब आपको यहाँ पे मिलते हैं, कीबोर्ड में नहीं मिलेगा। जैसे रजिस्ट्रेशन मार्क आपको चाहिए तो कीबोर्ड से आप टाइप नहीं कर सकते ना, तो आपको यहाँ पर डबल क्लिक करना है। रजिस्ट्रेशन मार्क आपको चाहिए, कॉपीराइट आपको चाहिए, या जैसे ये वन फोर्थ लिखा हुआ है, वन फोर्थ आप इजीली टाइप नहीं कर सकते हैं, तो आपको यहीं से ही लाना होगा, आपको यहाँ से मिल जाएगा। अलग अलग जितने भी स्पेशल कैरेक्टर चाहिए वो सब आपको यहाँ से मिलेंगे। तो आप यहाँ पे कोई भी फ़ॉन्ट चेंज कर सकते हैं। अगेन मैं यहाँ पे वेबडिंग मैं यूज़ कर लेता हूँ, देखो आ गई अलग अलग तरह की शेप्स। जैसे म्यूजिक का आइकन चाहिए, मैं यहाँ पे डबल क्लिक करूंगा, म्यूजिक का आइकन मुझे मिल जाएगा। अब यहाँ पे मुझे क्या करना है, फॉर एग्जांपल मुझे इसको मॉडिफाई करना है अपने हिसाब से। तो अभी ये सारे आइकन्स क्या हैं, टेक्स्ट की तरह है ना, यानी कि टेक्स्ट टूल से ही सिलेक्ट होंगे कुछ इस तरीके से। लेकिन मुझे इस टेक्स्ट को क्या करना है, शेप के अंदर कन्वर्ट करना है और अपने हिसाब से मॉडिफाई करना है। तो यहाँ पर टेक्स्ट को शेप में कन्वर्ट करने के लिए हम यूज करते हैं control Q, convert to curve. Control Q करने से क्या होगा, जो हमारा टेक्स्ट है वो किस में कन्वर्ट हो गया, शेप के अंदर कन्वर्ट ये हो चुका है यहाँ से सारा। मैं अब इसको कंट्रोल के कर देता हूँ, ब्रेक अपार्ट, ये सब अलग-अलग हो गया है, मैंने इसको अलग निकाल लिया। अब आप शेप टूल से अब आप इसको भी अगर मॉडिफाई करना चाहें तो इसकी शेप को मॉडिफाई कर सकते हो, चाहे ये कोई आइकन है या फिर ये कोई टेक्स्ट हो सकता है जो आपने यूज किया है। यानी कि टेक्स्ट अब क्या बन गया है, टेक्स्ट अब शेप बन गया है। अब आप उसको एक शेप की तरीके से यूज कर सकते हो, जैसे भी आपको मॉडिफाई करना है। अरे बात समझ में? अब ये पूरी तरीके से देखो क्या है, एडिटेबल है, जैसे चाहो इस शेप को मॉडिफाई कर सकते हैं।
क्लियर है, समझ में आ रही है बात? तो ये टेक्स्ट की प्रॉपर्टी थी आपकी, टेक्स्ट की प्रॉपर्टी कंप्लीट आपकी हो चुकी है। टेक्स्ट में बताइए, यानी कि ये क्लास थी हमारी किसके ऊपर, working with, working with text, text के ऊपर काम करना, टेक्स्ट पे किस तरीके से काम करना होता है। तो टेक्स्ट के सारे फीचर, सारे ऑप्शंस मैंने आपको बता दिए हैं। होप कि आपको ये समझ में भी आए होंगे और टेक्स्ट के साथ काम करने में अब आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी।